नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर मार्केट की information पर। और आपके सामने जो शेयर है वो शेयर आपको पता ही चल गया होगा कि इस शेयर में किस शेयर की बात कर रहा हूँ। छप्पन रुपए का इसके अंदर हम देख सकते हैं आप उछाल है, जबकि मार्केट बिल्कुल डाउन था। यस, ये रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के शेयर के बारे में बात कर रहा हूँ। और आज इसमें इतना अच्छा खासा उछाल क्यों है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें जो उछाल आया है वो आया है न्यू इन्वेस्टमेंट के लिए। तो आप देख सकते हैं न्यू इन्वेस्टमेंट कितना आया है भैया, 4.21 लाख करोड़, 4.21 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट आया है इसके अंदर में। कहाँ से? सिल्वर लेक से इसके अंदर में इन्वेस्टमेंट आया है, ठीक है। तो ये इन्वेस्टमेंट इतने आ चुके हैं, फॉरेन इन्वेस्ट, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट कह सकते हैं आप इसको, एफ आई आई जिसको हम कहते हैं, ठीक है। तो ये जो इन्वेस्टमेंट है ना, इनकी वजह से क्या है कि रिलायंस इंडस्ट्री जो है वो आ, उसके अंदर उछाल आपको देखने को मिला। और अकेला शेयर ही था जो बेसिकली थोड़ा सा इसको बायबैक कर लाया, जो 300 नेगेटिव था उसको इसने 150 तक खींच के लेकर आ गया है, क्योंकि 15% का वेटेज होता है निफ्टी के अंदर में, और रिलायंस ने ही उसको थोड़ा बहुत बाउंस बैक किया। बैंकिंग सेक्टर वंस अगेन, जो मैंने अपने लास्ट वीडियो में कहा था कि बैंकिंग सेक्टर वो सेक्टर हैं जो आपका पोर्टफोलियो डुबा देंगे, और बैंकिंग सेक्टर ही आज 600 पॉइंट नेगेटिव था निफ्टी बैंक, ठीक है। उसके अलावा आप यहाँ देख सकते हैं रिलायंस की जो न्यूज़ आप देख सकते हैं, ठीक है, कि KKR also in advance talk to invest 1 billion, एक बिलियन और केकेआर जो है वो इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहती है। आप देखें ये न्यूज़ अभी के न्यूज़ है, ये सारे न्यूज़ अभी के न्यूज़ हैं। आपको 11 घंटे पहले के न्यूज़ जो है वो आपको मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। RIL into holding company, Ambani moves to convert RIL into holding company, ठीक है। उसके बाद सिल्वर लेक का इन्वेस्टमेंट का न्यूज़ आ चुका था उससे पहले ही, ठीक है। और उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि जो यहाँ पर ऑलरेडी जो स्टॉक मार्केट है उसके अंदर में बोला गया था कि आप इन शेयर्स पर आप नज़र रख सकते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद आप ये देखें कि जो केकेआर है, केकेआर का जो एडवांस स्टॉक चल रहा है कितना, 1 बिलियन का, जो उसके अंदर में इन्वेस्टमेंट आने वाला है। और जो ये है ना future retail, ये future retail में जो गोलमाल होना था, ऑपरेटर गेम्स होना था, ब्लॉक ट्रेड होने थे, ठीक है, वो हो चुके हैं। अगर आपने देखा होगा तो ब्लॉक ट्रेड पता है क्या, कभी future retail के अंदर में या आपने कभी नहीं देखा होगा कि एक करोड़ शेयर लगे हुए हैं, एक करोड़ शेयर सीलिंग पे लगे हुए हैं, कभी नहीं हुआ ऐसा, कभी। मैक्स टू मैक्स 50 लाख की डिलीवरी होती थी, लेकिन अब आप देखेंगे वन करोड़ प्लस शेयर जो है वो सेलिंग की डिलीवरी में लगे हुए थे थोड़े दिनों पहले। आज ही, केवल आज ही अगर आप देखेंगे तो 50 लाख के नीचे गया है पहली बार। ये सारा ऑपरेटर गेम चल रहा था और ऑपरेटर गेम अब जाके खत्म हुआ है और जल्द ही आप देखेंगे शायद last lower circuit future retail के अंदर आपको देखने को मिले, ठीक है। लेकिन रिलायंस रिटेल जो है वो बहुत ही जल्दी आ, आने वाली है गुड न्यूज़ेस के साथ में। तो पहला जो है वो है केकेआर वाला न्यूज़ और सेकंड जो न्यूज़ है वो है फ्यूचर एंटरप्राइज के अंदर में जो मर्जर होने वाले हैं बेसिकली सारे शेयर्स के जो फ्यूचर ग्रुप के हैं, उसके बारे में भी एक न्यूज़ आने वाला है बहुत ही जल्द, क्योंकि डेट अभी लॉन्च नहीं की है और वो डेट आने वाली है, आपको जल्द ही पता चल जाएगा। बाकी ये था जो रिलायंस रिटेल जो है वो बेसिकली काफ़ी हाईलाइट में है, क्योंकि सिल्वर लेक का इन्वेस्टमेंट आ चुका है और केकेआर का इन्वेस्टमेंट आने वाला है। शेयर ऑलरेडी 2160 के आसपास में मूव ऑन कर रहा है, तो आप देखेंगे ये वहीं बाईस सौ रुपए टच करेगा। क्या ये शेयर और ऊपर जा सकता है? अगर बात करते हैं थोड़ा सा टेक्निकली तो आप देख सकते हैं जो इसका जो प्राइसिंग अभी चल रहा है वो थोड़ा सा इंट्रिंसिक वैल्यू जो इसका आएगा ना उससे अप चल रहा है, ठीक है। इंट्रिंसिक वैल्यू आई थिंक इसका 1500-1600 रुपए के आसपास बनेगा नया वाला, तो उससे क्या थोड़ा ऊपर चल रहा है, तो मुझे नहीं लगता है अकॉर्डिंग टू ओनली मी। आप क्या सोचते हो, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर क्या सोचता है, क्या आपको सजेस्ट करता है, वो अलग है। ये मैं सोचता हूँ ओनली, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो बाईस सौ रुपये का जो लेवल है ना, ये इसका लास्ट है और ये काफ़ी टाइम तक बना रहेगा जब तक जब तक आई थिंक जब तक जियो का जो आईपीओ है वो नहीं आ जाता और इंडस्ट्रियाँ जो हैं वो सेपरेट नहीं हो जाती, क्योंकि स्टिल जो टीवी 18 नेटवर्क 18 स्टिल वहाँ पर भी अभी काफ़ी काम होना बाकी है। ऑयल टू केमिकल इंडस्ट्री को ये लोग अलग करेंगे, तो जब ये सब कुछ सेपरेशन होगा ना आपस में, सारी एक इंडिविजुअल इंडस्ट्रियाँ बनेंगी, होल्डिंग्स, जैसा कि मैंने आपको अभी न्यूज़ में बताया कि होल्डिंग्स वो आ, करना चाहते हैं कंपनी के अंदर में, तो बस वही चीज़ है, तब ही ये शेयर आई थिंक आपको ऊपर जंप मारता हुआ देखे, क्योंकि ऑलरेडी ये शेयर जो है वो 150 परसेंट प्लस हो चुका है जब से कोरोना आया था तब से। तो ये ऑलरेडी ये ऊपर की तरफ चल रहा है और इसमें कंसोलिडेशन ही चलने वाला है according to me. So guys, ये था रिलायंस के ऊपर में सारा वीडियो और फ्यूचर के बारे में भी थोड़ी सी न्यूज़ आपको देना चाहता था मैं इस वीडियो के माध्यम से। Guys, thank you so much for watching my video and thank you so much to being with me. Please guys subscribe my channel and hit the bell icon ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। घंटे का आइकन दबाना मत भूलना। तो मैं इसी तरह आपके साथ में आता रहूँगा। किसी को कुछ भी पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकता है इस वीडियो के बारे में, किसी और वीडियो के बारे में, किसी भी शेयर के बारे में। धन्यवाद।